राम राम दोस्तों। दोस्तों, काफी लोग मन में ये सोच के बैठे हैं कि मोदी जी शपथ लेंगे और मार्केट बूम कर जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, पॉजिटिव साइड जाएगा। ईमानदारी से बताना कितने लोग ऐसा सोच के बैठे हैं? भाई आपके वो दिन याद होगा, मैं अभी आपको दिखाता हूं यहां हुआ क्या था। अगर आप इस पूरे सिनेरियो को ऑब्जर्व करेंगे आपको रियलिटी पता लग जाएगी कि क्या होने वाला है। भाई यहां पे जब पॉजिटिव फेयर में एग्जिट पोल आया था 400 प्लस का उन्होंने दिखा दिया था, तो आपको मार्केट एक गैप अप ओपनिंग के साथ एक बड़ा मूव देता हुआ नजर आया था। ठीक है, याद है कि नहीं? अगले दिन जब थोड़ी सी सच्चाई मार्केट में दिखाई दी कि 300 से भी नीचे दिखाई दे रही है बात, तो मार्केट ने आपको एक बड़ा क्रैश दिखाया। ठीक है, बड़ी गिरावट दिखाई। फिर मार्केट ने धीरे-धीरे आपको ये रिकवरी दिखानी शुरू कर दी कि जब ये लगने लगा कि भाई गवर्नमेंट ये ही बन सकती है, तब मार्केट ने फिर से आपको एक पॉजिटिवनेस दिखाई। फिर बात आई कि जब सारी चीजें क्लियर हो गई कि भाई गठबंधन होके उन्हीं की सरकार बनेगी या जो प्रेजेंट गवर्नमेंट थी वो इस बार भी गवर्नमेंट रहेगी, तो मार्केट में एक पॉजिटिवनेस आपको दिखाई दी कि कहीं ना कहीं मार्केट उसी जोन पे आता हुआ दिखाई दिया जहां पे मार्केट खड़ा था। क्लियर हुआ यहां तक? कोई भी कंफ्यूजन नहीं है ना? अब काफी लोग क्या सोच रहे हैं कि कल के दिन या शपथ लेने के बाद मार्केट बूम करेगा। हर कोई ऐसा सोच रहा होगा, खुद से सोचो भाई, थोड़ा सा आप भी दिमाग लगाओ, हर कोई इसी बात को सोच रहा होगा। तो इसका मतलब ऐसा भी तो हो सकता है मार्केट ट्रैप करे, पहले, पहले स्टॉप लॉस खाए फिर बूम कर जाए, या कुछ रिट्रेसमेंट दिखा के फिर मार्केट आपको ट्रैप करे फिर बूम कर जाए, क्योंकि सब ऐसा ही सोच के बैठे हैं, हर कोई यही सोच के बैठा है कि मार्केट बूम करेगा। कर सकता है भाई, ऐसा जरूरी नहीं है कि बिल्कुल ही मार्केट अपोजिट जाएगा, कर सकता है। मार्केट में पॉजिटिवनेस आप देख सकते हैं, या मार्केट में एक पॉजिटिव मूव भी आप देख सकते हैं, एक गैप अप ओपनिंग का सिनेरियो भी देख सकते हैं, क्योंकि कुछ भी हो सकता है। लेकिन मैं आपको हमेशा यही कहता हूं कि न्यूज बेस्ड ट्रेडिंग करके ट्रैप मत हो जाना, क्योंकि आपने एक चीज ऑब्जर्व करी होगी कि रिकवरी भी एक पॉजिटिव ही है, तो यानी कि मार्केट एक पॉजिटिव मूव ऑलरेडी दे चुका है। फिर से ध्यान से समझो, ये गैप अप ओपनिंग में मार्केट ने एक बड़ा पॉजिटिव मूव दिया था, भाई ये भी तो एक पॉजिटिव न्यूज ही थी, फिर मार्केट में जब क्रैश आया, जो ये रिकवरी आई है, ये भी तो एक पॉजिटिव ही मार्केट ने दिखाया है। तो क्या ज़रूरी ये बिल्कुल भी नहीं है कि मार्केट इससे भी ज़्यादा एकदम से गैप अप ओपन हो जाएगा, 500 पॉइंट भाग जाएगा, 1000 पॉइंट भाग जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, रॉकेट बन जाएगा। ऐसा सोच के बिल्कुल भी मत चलना। मैं फिर से आपको बता रहा हूँ, दो पॉजिटिव सिनेरियो मार्केट दिखा चुका है। कौन कौन से, फिर से ध्यान से समझो, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ट्रैप मत हो जाना, वीडियो को एंड तक देखना, काफी चीजें मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करने वाला हूँ। पहला पॉजिटिव सिनेरियो मार्केट ने दिखाया था ये गैप अप ओपन होने के बाद, यानी कि अगर गवर्नमेंट उन्हीं की बन रही है तो एक पॉजिटिव न्यूज यहाँ पे या एक पॉजिटिव मोमेंटम मार्केट यहाँ पे दे चुका। लेकिन जब अपोजिट सिनेरियो आया उसके बाद जो मार्केट ने रिकवरी दिखाई, ये दूसरा पॉजिटिव सिनेरियो मार्केट आपको दिखा चुका है। समझ रहे हो कि नहीं बात को? यानी कि मार्केट दो बार आपको पॉजिटिव न्यूज दिखा चुका है या पॉजिटिव इंपैक्ट गवर्नमेंट आने का मार्केट दो बार दिखा चुका है। पहला ये था, दूसरा ये था। तो इसलिए ट्रैप नहीं होना है मार्केट के साथ। इतनी देर तक मैं आपको यही समझाना चाह रहा हूँ, सेटअप बनेगा तो काम करना है। या बड़ी गैप अप ओपनिंग मिल जाए या बड़ी गैप डाउन ओपनिंग मिल जाए तो मार्केट को ठहरने देना, उसके बाद कुछ सोचना, एकदम से उसमें घुसने की कोशिश मत करना। क्योंकि इसी केस को समझो आप। देखो आज का वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन ये सारे एग्जाम्पल्स आपको समझाने सबसे ज्यादा जरूरी है ताकि आप पूरे मार्केट के खेल को समझ सके कि मार्केट किस तरीके से आपको ट्रैप करता है। जैसे कि यहाँ पे देखो, पॉजिटिव न्यूज आई, मार्केट ने एक बहुत बड़ी आपको गैप अप ओपनिंग दे दी, लेकिन पहली कैंडल पे फोकस करो, वन आवर का टाइम फ्रेम आपको यहाँ पे लगा हुआ है। मार्केट ने कुछ प्रॉफिट बुकिंग दिखाई, तो सोचो जो गैप अप ओपनिंग को देख के बाइंग साइड गए होंगे उनके लॉसेस हुए होंगे, क्योंकि जब मार्केट वहाँ पे भी गया होगा वो प्रीमियम उन्हें नहीं मिला होगा। और उसके बाद तो आप देखेंगे एक्सपायरी आई, बहुत सारी चीजें आई, तो यानी कि उन्हें लॉस में ही एग्जिट करना पड़ा होगा। कई बार मैंने आपको सिनेरियो ये भी समझाया है, मान के चलो मार्केट इस पॉइंट पे खड़ा है, एक्सपायरी है नजदीक, आप सोच रहे हैं कि मार्केट इस जोन से ऊपर जाएगा, पॉजिटिव न्यूज भी है या पॉजिटिव सिनेरियो भी है, लेकिन मार्केट ने एक्सपायरी तक आपको ट्रैप किया, फिर अचानक से अगले दिन आपको एक बड़ा मूव दे दिया। गया तो मार्केट ऊपर ही, पॉजिटिव भी गया, पॉजिटिव न्यूज का भी इंपैक्ट पड़ा, लेकिन वो पहले लॉसेस खा गया, आपके प्रॉफिट खा गया, आपके प्रीमियम को खा गया। तो इसलिए मार्केट के खेल को समझो, कब आपको नेक्स्ट एक्सपायरी में स्विच करनी है अपनी पोजीशन, आपको इसकी पूरी जानकारी होनी चाहिए।
देखो, मैं फिर से कह रहा हूं कि वीडियो लंबा हो सकता है, पर लेकिन ये सारे एग्जाम्पल्स आपको समझाने जरूरी है ताकि आप मंडे को मार्केट में ट्रैप मत हो, क्योंकि एक जाल बिछाया जा रहा है और इस जाल में जो अच्छे तरीके से सिर्फ दाने को देखेगा वो ट्रैप हो जाएगा, लेकिन जो समझेगा कि जाल बिछा हुआ है, अगर वो दाना खाने जाएगा तो ट्रैप हो सकता है। वो शांति से बाहर बैठ के उस जाल के हटने का इंतजार करेगा, मार्केट में ठहराव का इंतजार करेगा, क्योंकि ये गिरावट जो मार्केट ने दिखाई थी और ये रिकवरी, ये दोनों ही सोचने वाली बात है। दूसरी चीज, ये जो पॉजिटिव न्यूज आई थी और ये जो पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ा था, दो positive scenario market news election के ऑलरेडी दिखा चुका है। तो यहां पे भी सोचने वाली बात है, क्योंकि खुद सोचो जितने लोगों ने यहां से बाइंग की होगी या फिर यहां से बाइंग की होगी या फिर यहां से बाइंग की होगी, तो वे अपनी प्रॉफिट बुकिंग भी तो करेंगे। भाई अभी मार्केट इसी सिनेरियो में जा रहा है, ये अपनी कुछ प्रॉफिट बुकिंग भी तो करेंगे। पॉसिबिलिटी ये भी तो हो सकती है कि मार्केट आपको साइडवेज जाता हुआ दिखाई दे या कुछ रिट्रेसमेंट लेता हुआ दिखाई दे, क्योंकि फिर से ऑल टाइम हाई के नजदीक चला गया है मार्केट। ये प्रॉफिट बुकिंग कब करेंगे सोचो, मतलब आप भी अपने दिमाग पे थोड़ा सा जोर डालो और सोचो इस बारे में। ऐसा हो सकता है मार्केट इनका स्टॉप लॉस खाने भी आ सकता है नीचे, भाई यहां से ऑल टाइम हाई से रिजेक्शन भी तो ले सकता है, ये भी तो हो सकता है सिनेरियो। सोचने वाली बात है कि नहीं? या फिर यहां पे कुछ टाइम स्पेंड करके फिर ब्रेकआउट दे, ये भी सिनेरियो बन सकता है। तो इसलिए भावनाओं में बह के पॉजिटिव न्यूज के कारण सिर्फ बाइंग नहीं करनी है, या फिर मार्केट अगर नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है तो सेलिंग नहीं करनी है या नेगेटिव साइड पोजीशन नहीं बनानी है। शांति से पहले मार्केट को देखने देना कि मार्केट पे उस न्यूज का क्या इंपैक्ट पड़ रहा है, क्या काफी लोग और बाइंग की तरफ जा रहे हैं, या जब एफ I Is आएंगे वापस से बाइंग करने मार्केट में इस गवर्नमेंट को देखते हुए, तब आपके लिए सिनेरियोज बन सकते हैं। समझे कि नहीं, क्लियर हुआ कि नहीं? तो आज जो हम फिबोनाची लगाएंगे या फिर रिट्रेसमेंट जो हम लगाएंगे वो अलग तरीके से लगाएंगे, वो नीचे से ऊपर की तरफ लगाएंगे, क्योंकि हम देखेंगे कि अगर मार्केट में रिवर्सल आता है या कुछ प्रॉफिट बुकिंग आती है तो मार्केट के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स कहां पे हो सकते हैं। हालांकि प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग हमें 23,000 के अराउंड एक सपोर्ट जोन दिखाई दे रहा है प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग। आइए मैं आपको एक बार वन डे के टाइम फ्रेम पे भी लेके चलता हूं। वन डे के टाइम फ्रेम पे भी आप ये सिनेरियो अच्छे तरीके से देख पाएंगे। पहले हम एक सिनेरियो का डिस्कशन कर रहे थे कि मार्केट हायर हाई और हायर लो बनाते हुए चल रहा है। फिर हमने डिस्कशन किया था जो कि जो पिछला हायर लो था मार्केट ने उसका ब्रेकडाउन नहीं दिया है, तो इसका मतलब मार्केट में अभी भी यही सिनेरियो बना हुआ है, हायर हाई वाला और हायर लो वाला। फिर से मार्केट अपने जो हायर हाई बनाया था उसके नजदीक आपको जाते हुए दिखाई दे रहा है, ऑल टाइम हाई के नजदीक आपको जाते हुए दिखाई दे रहा है। चलो ये तो एक नेगेटिव न्यूज के कारण एक नेगेटिव कैंडल बनी थी, लेकिन हम इन दो पॉजिटिव कैंडल को भी इग्नोर नहीं कर सकते। इन्होंने भी कहीं भी आप देखो इतने दिनों में क्या इतनी बड़ी कैंडल्स आपको कहीं भी दिखाई दे रही है? पॉजिटिव कैंडल की मैं बात कर रहा हूं, दिखाई दे रही है? वन डे का मैंने यहां पे टाइम फ्रेम सेलेक्ट कर रखा है, नहीं दिखाई दे रही ना। तो इसलिए मैं आपको हमेशा ये क्यों कहता हूं कि बड़ी ग्रीन कैंडल, बड़ी रेड कैंडल, बड़ी गैप अप ओपनिंग, बड़ी गैप डाउन ओपनिंग को देखते ही एकदम से सावधान हो जाओ कि कुछ ना कुछ होने वाला है। जब तक मार्केट में ठहराव नहीं आता तब तक इस तरह की चीजों में हाथ नहीं डालना चाहिए, नहीं तो एक्सीडेंट होने के खतरे थोड़े ज्यादा बढ़ जाते हैं। दूसरी चीज, हमने लास्ट वीडियो में डिस्कशन किया था कि एक ये इनडिसीजन कैंडल बनी है, यानी कि इस कैंडल का हाई मार्क करो, लो मार्क करो। अगर हाई का ब्रेकआउट मिला तो पॉजिटिव मूव आपको देखने को मिल सकता है, लो का ब्रेकडाउन मिला तो नेगेटिव मूव आपको देखने को मिल सकता है। कुछ एग्जाम्पल भी हमने डिस्कस किए थे, बहुत सारे एग्जाम्पल्स का हमने यहाँ पे डिस्कशन किया था। आपको बहुत सारे एग्जाम्पल मैंने बताए थे कि मार्केट जब हाई का ब्रेकआउट देके चल रहा है या जब लो का ब्रेकडाउन देके चल रहा है तो क्या-क्या सिनेरियो क्रिएट हो सकते हैं, वो बहुत सारे एग्जाम्पल हमने डिस्कस किए थे, देखे थे। ठीक है, उम्मीद है आपने वो वाली वीडियो जरूर देखी होगी। तो ये भी सिनेरियो आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया। अब मैं आपको एक वन मंथ के टाइम फ्रेम पे भी कैंडल दिखाता हूं, ध्यान से देखो ये क्या कैंडल आपको दिखाई दे रही है। हालांकि अभी मंथ पूरा नहीं हुआ है, लेकिन कितनी बेहतर बाइंग आती हुई इसमें दिखाई दे रही है। यानी कि इस मंथ मार्केट ने काफी अच्छा एक पॉजिटिव मूव दिखाया है। हालांकि लोअर शैडो हमें बहुत कैंडल में देखने को मिले। इस वाली कैंडल में देखो, ये ग्रीन कैंडल जो मैंने आपके लिए मार्क करी है, इसमें भी हमें बाइंग आती हुई दिखाई दी थी। लेकिन इतनी बड़ी वीक या इतनी बड़ी लोअर शैडो आपको जो यहाँ पे दिखाई दे रही है, क्लियर क्लियर बता रही है कि बहुत सारे लोग बाइंग में घुसे हैं, तो ये अपनी प्रॉफिट बुकिंग भी करेंगे। हो सकता है नेक्स्ट वीक करें, लेकिन करनी तो पड़ेगी। और उस सिचुएशन पे क्या होगा, एक रिटेल ट्रेडर को ट्रैप किया जाएगा। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि एज ए रिटेल ट्रेडर आपको ट्रैप में नहीं फंसना है, उस दाने को नहीं देखना है। आपको ये चीज दिखाई जाएगी। जैसे मैं मतलब नाम नहीं लेना चाह रहा, कुछ लोगों ने मतलब जो बड़े पोजीशंस पे हैं उन्होंने कहा था कि मार्केट बूम करेगा, ये होगा वो होगा, तो सोचो कितना बड़ा ट्रैप खेला गया।
सोचने वाली बात है कि नहीं, कितना बड़ा ट्रैप आया। तो इसलिए अपने आप को सुरक्षित रखो। लॉजिक पे आते हैं हम, उसके बाद हम आगे का डिस्कशन करेंगे कि कल के लिए आपको, कल से आपको समझना है नेक्स्ट ट्रेडिंग डे पे, यानी कि मंडे को आपको क्या सोच होनी चाहिए। फिलहाल हम लॉजिक का डिस्कशन कर लेते हैं। मैं आपको एक जानकारी और दे दूं, जो कोर्स पे 75% का ऑफ चल रहा है उसमें केवल 5 दिन बचे हैं। 5 दिन बाद मैं इस ऑफर को खत्म कर दूंगा। तो अभी छुट्टियां हैं, आप इस ऑफर का फायदा उठा सकते हैं और अपनी लर्निंग को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। 5 दिन बाद ये ऑफर खत्म कर दिया जाएगा। आइए अब हम आगे का डिस्कशन करते हैं। अगर आप सिक्स्थ पे फोकस करेंगे, ये आपके लिए क्या है, प्रीवियस डे हाई। इसके जस्ट यहां पे क्या है, ये प्रीवियस डे क्लोजिंग। ये आपके लिए क्या है, प्रीवियस डे लो। मार्केट ने यहां पे प्रीवियस डे हाई का ब्रेकआउट दिया, लेकिन मैंने आपको एक बात समझाई थी कि ऊपर एक और लेवल है, कौन सा है, 23,000 वाला। इस पे मार्केट का आपको बिहेवियर देखना पड़ेगा। भाई यहां पे प्रीवियस डे हाई के ब्रेकआउट वाला सेटअप बना है और मार्केट ने आपको एक मोमेंटम भी दिया है, तो आपके लिए अगला इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस कहां बना है, 23,000 पे। फिर मार्केट ने इसकी भी रेस्पेक्ट करी और टाइम स्पेंड करके इसका भी ब्रेकआउट दिया है। यानी कि आपके लिए दो सेटअप बने हैं। पहला आपको प्रीवियस डे हाई के ब्रेकआउट वाला सेटअप बना है, दूसरा आपके लिए ट्रेडिंग डे हाई के ब्रेकआउट वाला सेटअप बना है। अगर आप इन सेटअप के बारे में नहीं जानते तो मैं आपको बता चुका हूं कि 75% ऑफ चल रहा है और 5 दिन बाद मैं ये ऑफर खत्म कर दूंगा। तो इसलिए नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, जाइए अपनी लर्निंग को स्ट्रॉन्ग कीजिए। उसके बाद आपको मार्केट में काफी बेहतरीन मूव भी देखने को मिला है। आइए मैं आपको सीधा लेके चलता हूं 1 आवर के टाइम फ्रेम पे और यहां पे हम नेक्स्ट डे के लिए चीजें समझने की कोशिश करते हैं। पहले मैं फिबोनाची ड्रॉ कर देता हूं। जब तक मैं फिबोनाची ड्रॉ करता हूं तब तक आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको एनालिसिस कैसे लग रहे हैं। नए हो सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। मैं कुछ लाइनें भी ड्रॉ कर लेता हूं। तब तक आप वीडियो को लाइक करके आइए और कमेंट करके आइए, अपने सवाल पूछिए। अगर आपके मन में कोई सवाल है उन सवालों का भी हल किया जाएगा, ठीक है। ओके, मैं ड्रॉ कर देता हूं। ओके ओके ओके, एक लाइन यहां पे भी ड्रॉ करते हैं, राइट, हो गया हो गया, ओके। अब यहां पे आप देखेंगे मैंने यहां पे कुछ लाइनें ड्रॉ करी है। फिबोनाची मैंने ड्रॉ किया है नीचे से ऊपर की तरफ, ठीक है, क्योंकि अब हम रिट्रेसमेंट पे ज्यादा फोकस करेंगे, क्योंकि ये हमारे लिए, चलो ये तो एक नेगेटिव न्यूज के कारण क्रैश था, लेकिन ये पॉजिटिव रिकवरी भी काफी तेज आई है, तो हम इसे इग्नोर नहीं कर सकते। तो इसलिए या तो कुछ साइडवेज मोमेंटम या कुछ प्रॉफिट बुकिंग उम्मीद है हो सकती है। बिल्कुल मैं आपको ऐसा नहीं कहता कि होगी होगी, कल आप नेगेटिव साइड पोजीशन लेके बैठ जाए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं कहता मैं, ठीक है। लेकिन हाँ, सेटअप बने तो आप काम कर सकते हैं, आपको रीजन पता होना चाहिए।
कि क्यों ऐसा हो रहा है और कितना कॉन्फिडेंस आ रहा है। ठीक है, अब यहाँ पे हम सिंपल सा डिस्कशन करते हैं। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होके आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है, यानी कि पॉजिटिव, देखो न्यूज तो बढ़िया है, लेकिन मैं आपको हमेशा कहता हूं कि न्यूज पे काम नहीं करना है। भाई प्राइम मिनिस्टर फिर से आ रहे हैं, तीसरी बार आ रहे हैं, तो एक पॉजिटिव सिनेरियो है मार्केट में, लेकिन यह भी एक पॉजिटिव सिनेरियो आ चुका है। तो इसीलिए हम क्या देखेंगे, हमारे यहां पे तीन इंपॉर्टेंट चीजें हो गई। पहला, प्रीवियस डे क्लोजिंग यहीं पे है। दूसरा, प्रीवियस डे हाई भी यहीं पे है आपका। तीसरा क्या है, ऑल टाइम हाई, ये भी आपका यहीं पे है। और चौथी चीज जो हम इग्नोर नहीं कर सकते, जिसपे हमने पूरी वीडियो में बार-बार डिस्कशन किया है और मैं फिर से बार-बार डिस्कशन करूंगा जब तक ये वीडियो खत्म नहीं होती, क्योंकि वो सबसे ज्यादा जरूरी चीज है, वो है ये पॉजिटिव रिकवरी। काफी लोग ये सोच रहे होंगे कि मार्केट में इसके बाद पॉजिटिव मोमेंटम आएगा, आ सकता है, लेकिन हम इन दो मोमेंटम्स को इग्नोर नहीं कर सकते। मैं फिर से कह रहा हूं ताकि आप इस बात को बार-बार समझें। समझ में आ गई यहां पे? तो यहां पे हम क्या देखेंगे, जब तक ऑल टाइम हाई का ब्रेकआउट नहीं मिलता तब तक आप थोड़ा सा सतर्क रहेंगे, थोड़े से सावधान रहेंगे। इसके बाद आपके लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस 23,400 के अराउंड हो सकता है। इसका ब्रेकआउट मिला तो 23,500 आपके लिए अगले इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हो सकते हैं। वहीं पे अगर फ्लैट ओपन होकर मार्केट नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है तो इसका डिस्कशन करने से पहले मैं आपको ये बता दूं, यह आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है, ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है। ये जस्ट एजुकेशनल पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। अगर मार्केट फ्लैट ओपन हो गया आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है तो आपके लिए एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस 23 इंपॉर्टेंट सपोज सपोर्ट 23,116 के अराउंड हो सकता है। अगर इसका भी ब्रेकडाउन मिलता है तो आपके लिए 23,000 के अराउंड अगला इंपॉर्टेंट सपोर्ट हो सकता है। समझ में आ गई आपको यहां पे बात? अगर 23,000 के नीचे प्राइस सस्टेन होना शुरू हो गया फिर आपको मार्केट में और भी गिरावट देखने को मिल सकती है, फिर आप ये भी कह सकते हैं प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिल सकती है। उसके बाद फिर आपके लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट हो सकता है 22,845 के अराउंड। ठीक है, अगर मार्केट गैप अप ओपनिंग दे देता है उस सिनेरियो पे आप क्या करेंगे? अगर गैप अप ओपनिंग का सिनेरियो बन रहा है तो खुद सोचो भाई यहां पे भी पॉजिटिव न्यूज थी, मार्केट ने गैप अप ओपनिंग दी, काफी लोगों को ट्रैप किया, एक रिट्रेसमेंट दिखा के फिर से एक मोमेंटम दे दिया, लेकिन अपने ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट नहीं दिया।
तो अगर यहाँ पे भी आपको ज़्यादा बड़ी गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है तो आप मार्केट को ठहरने देंगे और वहाँ पे अपना ट्रेडिंग डे हाई भी मार्क करेंगे और ट्रेडिंग डे लो भी मार्क करेंगे। अगर मार्केट ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन देगा तो इसका मतलब मार्केट कहीं ना कहीं गैप फिलिंग के लिए जा सकता है और इस एरिया में रिटेस्ट करने भी आ सकता है प्राइस एक्शन बनाने के लिए, क्योंकि ऑल टाइम हाई है, प्रीवियस डे हाई है, प्रीवियस डे क्लोजिंग है, हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन जाएँगे। अभी रेजिस्टेंस है, लेकिन हम जानते हैं अगर कोई रेजिस्टेंस है, ब्रेकआउट मिलता है तो उसकी सपोर्ट की तरह एक्ट करने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है, फिर ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट के रूप में आपके लिए एक्ट करेंगे। तो ये वाले सिनेरियो पे आप ध्यान ये रखेंगे कि इसके नीचे कुछ एग्रेसिवली प्लान नहीं करेंगे, इसके पास आते ही अपनी कुछ प्रॉफिट बुकिंग करेंगे, लेकिन अगर मार्केट मोमेंटम में है तो अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करके यहाँ पे लाने की कोशिश करेंगे। यहाँ तक समझ में आ गई। लेकिन अगर मार्केट ने ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट दे दिया गैप अप ओपनिंग के दौरान, अभी हम गैप अप ओपनिंग के केसेस डिस्कस कर रहे हैं, अगर इस सिनेरियो में मार्केट ने आपको ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट दे दिया तो पहली बात आप खुद सोचो कि मार्केट एक मोमेंटम आपको गैप अप ओपनिंग के दौरान दे चुका है, तो इसलिए अगर आप दूसरे मोमेंटम में ट्रेड लेने जा रहे हैं तो आपको कम क्वांटिटी में काम करना चाहिए, कोशिश करनी चाहिए कि हाफ क्वांटिटी में आप काम करें, ताकि अगर हम आपको मार्केट ट्रैप भी करें तो आप ट्रैप ना हो। क्योंकि जिन्होंने कोर्स किया है मैंने उन्हें समझाया हुआ है कि ट्रेडिंग डे हाई के ब्रेकआउट के दौरान भी मार्केट फेक ब्रेकआउट दे देता है, उस ट्रैप से कैसे बचना है और फिर कैसे अपोजिट डायरेक्शन में अपनी ट्रेड को प्लान करके अपने स्टॉप लॉस को प्रॉपर तरीके से फॉलो करना है। समझ में आ गई चीजें? अगला डिस्कशन करते हैं। अगर मार्केट ने दे दिया आपको गैप डाउन ओपनिंग, इस सिनेरियो को भी समझो भाई, दोनों ही क्योंकि दोनों सिनेरियो डिफरेंट है और न्यूज थोड़ी सी पॉजिटिव है, तो इसलिए हमें क्या सब लोगों के मन में एक ही सवाल रहेगा, अगर पॉजिटिव चला गया तो मार्केट पॉजिटिव जाएगा, अगर गैप डाउन ओपनिंग देगी तो मार्केट फिर से आपको पॉजिटिव मूव देने की, यही तो सोचेंगे आप कि अगर न्यूज पॉजिटिव है, market gap down open open हुआ, काफी लोग बाइंग की तरफ जाएँगे कि बाई ऑन डीप करते हैं कि मार्केट नीचे से ऊपर जाएगा, न्यूज तो ये है, यही तो ट्रैपिंग होती है। अगर मार्केट गैप डाउन ओपन हो रहा है तो शांति से बैठ जाना, कुछ भी छेड़खानी मत करना, पहले मार्केट की डायरेक्शन को समझना, क्योंकि पहला इंपॉर्टेंट सपोर्ट क्या बनेगा 23,116, उसके बाद 23,000। अगर 23,000 के नीचे प्राइस सस्टेन करने लग गया तो इसका मतलब नेगेटिव मोमेंटम आ सकता है। इस बीच आप स्कैल्पिंग पे ज्यादा फोकस करेंगे। लेकिन अगर मार्केट को साइडवेज होना हुआ तो वो आपको एक बाउंस दिखाएगा, क्योंकि ऊपर इस एरिया में भी तो हमारे लिए तीन रेजिस्टेंस बन जाएंगे। भाई प्रीवियस डे क्लोजिंग भी बैठा हुआ है, प्रीवियस डे हाई भी बैठा हुआ है, ऑल टाइम हाई भी बैठा हुआ है, तो हो सकता है मार्केट कुछ साइडवेज मोमेंटम दे, पहले आपके प्रीमियम को खाए फिर ब्रेकआउट दे। तो साइडवेज मोमेंटम में भी आप प्रॉफिट नहीं बना पाने के, तो बेहतर रहेंगे आप ट्रेडिंग डे हाई को मार्क कर लेंगे। या तो मार्केट ट्रेडिंग डे हाई का भी ब्रेकआउट दे, प्रीवियस डे हाई का भी ब्रेकआउट दे, प्रीवियस डे क्लोजिंग का भी ब्रेकआउट दे, ऑल टाइम हाई का भी ब्रेकआउट दे, तब एक इंपॉर्टेंट सिनेरियो बन सकता है। लेकिन अगर इनमें से किसी का भी ब्रेकआउट नहीं, मतलब कुछ का ब्रेकआउट दे रहा है, सभी का ब्रेकआउट नहीं दे रहा है, तो इसका मतलब वो साइडवेज मोमेंटम क्रिएट करने की कोशिश कर सकता है, तो इसलिए आप उस चीज से बचेंगे। दोस्तों अगर कंटेंट पसंद आ रहा है वीडियो को लाइक जरूर करना, कमेंट करके बताना, और ये ऑफर पांच दिन बाद खत्म कर दिया जाएगा जो मैंने 75% का ऑफर दिया है। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, जाइए इस ऑफर का फायदा उठाइए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राम राम।